व्हाट्सअप गाइस, अब देखो यहाँ पे भी मैंने एग्जांपल ड्रॉ किया हुआ है जिसमें तीन कॉन्सेंट्रिक स्फीयर्स है। एक के ऊपर चार्ज रखा है क्यू, दूसरे के ऊपर है माइनस क्यू, तीसरे के ऊपर है टू क्यू। अब ये भी एक शॉर्ट सर्किट वाला ही एग्जाम्पल है जिसमें यहाँ पे देखो, यहाँ पे फर्स्ट स्फीयर और जो थर्ड स्फीयर है उनको एक कनेक्ट करने के लिए मैंने वायर लगा के रखी है जिसका स्विच अभी तो क्या है, ओपन है, मतलब ये वायर अभी कनेक्टेड नहीं है, मतलब इसके ऊपर चार्ज है Q minus Q two Q. Before the switch is close, before the switch is close मतलब जैसे ही मैं स्विच को क्लोज करूंगा इन दो स्फीयर्स को मैं कनेक्ट करूंगा, मतलब इन दोनों स्फीयर्स का पोटेंशियल मैं क्या करूंगा, इक्वल करूंगा। इसका मतलब ये है, ठीक है। अब एक से एग्जांपल में मुझे पूछा हुआ है जैसे मैं वायर को क्लोज करता हूं find the new charge distribution. अब एक तो क्वेश्चन ऐसा आता है, दूसरा क्वेश्चन ऐसे आता है कि भाई जैसे मैं वायर को क्लोज करता हूं find the charge flowing through this switch. अब ये स्विच होगा एस, तो पहला क्वेश्चन क्या है, न्यू चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। अब न्यू चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन मतलब क्या भाई, स्विच को क्लोज करने के बाद, आफ्टर क्लोजिंग द स्विच। और सेकंड है charge flowing through the switch. समझ में आया? अब ये दोनों क्वेश्चन है जब मैं स्विच को क्या करूंगा, क्लोज करूंगा, ठीक है। एक काम करता हूं, मैं अभी स्विच को क्लोज कर देता हूं। भाई स्विच को मैंने जैसे ही क्लोज किया तो मेरा क्या हो गया, मेरा ये वायर यहां से यहां पे चला गया, राइट। ये इन दोनों को मैं कनेक्ट कर रहा हूं। देखो ये स्फीयर और ये वायर टच नहीं कर रहा है, ठीक है, इनका कोई कनेक्शन नहीं है। इसको और इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूं वायर से, मेटेलिक वायर से। अब मैंने आपको क्या बोला था, अब जैसे ही मैं इन वायर को कनेक्ट करता हूं तो बेसिकली ये चार्ज क्यू बाहर चला जाए या टू क्यू का कुछ चार्ज अंदर आ जाए, पता नहीं मुझे क्या होने वाला है, मतलब बेसिकली अननोन है ना। तो सारे अननोन्स पहले लिख दो, फिर हम लोग इक्वेशंस देख लेंगे। हाँ तो भाई इसमें अननोन क्या है, अब ये क्यू चार्ज था, अभी कितना बनेगा, क्यू वन चार्ज बना। अब मुझे बताओ इसके ऊपर क्यू वन है तो अंदर कितना होगा, माइनस क्यू वन होगा ना इस सरफेस पे। अब ठीक है, अब इस सरफेस पे अननोन ले लेते हैं, भाई क्यू टू कर दिया, तो इसके अंदर सरफेस कितना होगा, माइनस क्यू टू। अब यहाँ पे माइनस क्यू टू हुआ बाहर के ऊपर। अब मुझे पता है कि भाई टू क्यू चार्ज तो रहेगा नहीं ना इसके ऊपर, तो इधर भी मैंने क्यू थ्री कर दिया। कितने अननोन्स बचे यहाँ पे भाई, इसके इधर अननोन आ गए Q one, Q two and Q three. अरे जितने अननोन्स थे उतने डाल दिए ना मैंने। अभी Q one minus Q one, Q two minus Q two, ये तो आपको आना चाहिए, ये तो गॉस लॉ है, ठीक है। तो Q one, Q two and Q three, अब कितने अननोन्स है, तीन अननोन्स है। अब सपोज थ्री अननोन्स है तो थ्री अननोन्स को सॉल्व करने के लिए कितने इक्वेशंस चाहिए, थ्री इक्वेशंस। अरे मैंने बोला क्या था, charge conservation and potential difference is zero, तो उसके हिसाब से तो दो इक्वेशन बननी चाहिए।
लेकिन देखो यहाँ से, यहाँ पे मैंने क्या बोला था, मुझे बताओ जो अंदर का स्फीयर है इसके ऊपर चार्ज कितना है, माइनस क्यू, राइट। इसको कोई टच कर रहा है क्या? नहीं। तो इसके ऊपर चार्ज कितना रहने वाला है, माइनस क्यू ही रहेगा ना। इसका मतलब minus Q one plus Q two, जो देखो मिडल वाला स्फीयर, तो minus Q one plus Q two, minus Q one plus Q two, इसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, माइनस क्यू। ये हो गया ना मेरा चार्ज कंजर्वेशन, किसका, मिडल स्फीयर का। अब दूसरा चार्ज कंजर्वेशन कहाँ पे होगा भाई, ये वाला sphere, sphere number one and sphere number three, इन दोनों पे भी टोटल चार्ज कितना था initial, Q plus two Q कितना, थ्री क्यू था ना, तो वो तो थ्री क्यू ही रहेगा। अब बाद में कितना चार्ज आया, देखो यहाँ पे क्यू वन आ गया, तो क्यू वन लिखता हूँ, इधर कितना है माइनस क्यू टू, ऊपर कितना है क्यू थ्री, तो Q one minus Q two plus Q three is equal to कितना आना चाहिए, थ्री क्यू। देखो दो इक्वेशन तो कौन से बन गए, चार्ज कंजर्वेशन के बन गए ना। अब बचा हुआ कौन सा होता है, potential difference is equal to zero, मतलब यहाँ पे पोटेंशियल लिया we one, यहाँ पे लिया we three, तो V one is equal to क्या होने वाला है, we three. ये होगा मेरा इक्वेशन नंबर थ्री। तो we one की वैल्यू यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, तो we one की वैल्यू कितनी होगी बताओ। अब we one के ऊपर सारे चार्जेस के वजह से पोटेंशियल आएगा, Q one minus Q one, Q two minus Q two, Q three, सबका लिख दो। तो we one कितना आएगा, K Q one divide by R. इसको थोड़ा मैं फास्ट लिखता हूँ, ये पोटेंशियल आपको लिखने को नहीं आ रहे होंगे ना, तो potential due to charge conductor, ये कंसेप्ट देख लो, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आएगा, K Q one by R, इसके वजह से आएगा, इसके वजह से आएगा minus K Q one divide by two R, इस क्यू टू के वजह से आएगा K Q two divide by two R, इस माइनस क्यू टू की वजह से आएगा minus K Q two divide by ये रेडियस थ्री are, और क्यू थ्री की वजह से आएगा K Q three divide by three R. तो भाई we one निकल दिया मैंने, अब we to को लिखता हूँ, अब मैंने we one को लिख दिया, अब मैं we three को लिखता हूँ। अब we three क्या आएगा, we three के ऊपर क्या होगा, अब we three के ऊपर आप देखोगे तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो। अब we three के ऊपर Q one minus Q one, Q two minus Q two and Q three सबके वजह से सिंपली ऐड होके आएगा। तो Q one minus Q one zero हो गया, Q two minus Q two zero हो गया, अब बचा होगा V three is equal to K Q three divide by three R. अब ये क्यों लिखा मैंने, अरे भाई मैंने क्या बोला था, क्यू वन की वजह से कितना होगा, इस क्यू वन की वजह से K Q one by three R, इसकी वजह से कितना होगा, कितना होगा भाई minus K Q one by three R ना, सेंटर से डिस्टेंस लेना है ना थ्री are, इधर निकाल रहा हूँ ना मैं, we three पे निकाल रहा हूँ। हाँ, तो Q one minus Q one, Q two minus Q two सब जीरो हो जाएगा, बचेगा क्यू थ्री के वजह से। तो V one is equal to क्या करना है मुझे, we three करना है। अब V one is equal to जब we three करता हूँ तो मैं वापस पूरा का पूरा यहाँ पे लिखता नहीं हूँ। अब we one और we three को इक्वल करोगे तो ये we one है, मैं इसके सामने ही we three लिख देता हूँ, K Q three by three R. अब देखोगे इन दोनों को जब मैं इक्वेट करता हूँ तो ये और ये टर्म कैंसिल हो गया। यहाँ पे कितना आया, अब इन दो टर्म्स को मिलके आएगा K Q one divide by two R, और इन दो टर्म्स को मिलके कितना आएगा K Q two by six R is equal to क्या होगा, ज़ीरो। ये आएगा इक्वेशन नंबर थ्री। अब इक्वेशन नंबर थ्री को मैं सॉल्व करूंगा तो आप देखोगे यहाँ पे सारी चीज़ें कैंसिल हो जाएगी, बचेगा क्या, बचेगा minus three Q one is equal to Q two, equation number four. तो equation number one, two and four को मुझे सॉल्व करना है और आंसर निकालना है। अब यहाँ पे देखो क्यू टू की वैल्यू यहाँ पे डाल दो, तो यहाँ पे minus three Q one minus Q one, तो कितना आएगा minus four Q one is equal to आएगा माइनस क्यू। देखो यहाँ पे डाल के देखो तो क्यू वन की तो वैल्यू आ गई बेसिकली क्यू बाई फोर। अब Q one Q by four आया तो क्यू टू की value I minus three Q by four. देखो ना यहाँ पे डाल के रखो तो आ गया। अब क्यू वन और क्यू टू आ गया तो क्यू थ्री की वैल्यू भी आएगी, तो क्यू थ्री की वैल्यू कितनी आई इस इक्वेशन में डाल के देख के, क्यू थ्री की वैल्यू आएगी टू क्यू। देखो इन तीनों इक्वेशंस को सॉल्व करके देखो, मतलब ये नहीं आपको समझ में आ रहा तो वीडियो को पॉज करो, खुद सॉल्व करो इस साइमल्टेनियस इक्वेशंस को और ये आंसर निकाल दो। अब देखो यहाँ पे क्यू वन की वैल्यू मेरी आई क्यू बाई फोर, तो यहाँ पे क्यू वन की मेरी वैल्यू आई क्यू बाई फोर, फिर यहाँ पे आया माइनस क्यू बाई फोर। अब क्यू टू की वैल्यू यहाँ पे आई minus three Q by four, ठीक है। देखो इन दोनों को ऐड करके देखो क्या होता है, इन दोनों को मैं ऐड करूंगा तो वैल्यू कितना आएगा माइनस क्यू, मतलब भाई सही है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या किया, यहाँ पे माइनस क्यू टू, तो माइनस क्यू टू कितना आया, इसके ऊपर आएगा थ्री क्यू बाई फोर, ठीक है, और क्यू थ्री की वैल्यू आई टू क्यू, ठीक है। तो ये मेरा हो गया फाइनल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। तो न्यू चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन तो मेरा आ गया, right, Q one Q two Q three की वैल्यू आ गई, तो मेरा न्यू चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आ गया, ये वाला जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। पूछा क्या है, charge flowing through the switch, switch से कितना चार्ज जाएगा। भाई आप देखोगे तो इस इनर स्फीयर के ऊपर चार्ज कितना था, क्यू, इनिशियल चार्ज था क्यू, बचा कितना क्यू बाय फोर। तो भाई जो गया हुआ चार्ज है Q minus Q by four कितना होता है वो, Q minus Q by four, बचा हुआ चार्ज कितना होगा थ्री क्यू बाई फोर। भाई ये three Q by four charge गया कहाँ से होगा, अरे भाई इधर से तो वायर से तो गया होगा ना, तो स्विच से कितना चार्ज गया थ्री क्यू बाई फोर, ये मेरा आंसर है सीधा। तो बस three Q by four charge यहाँ पे गया। आप यहाँ पे देख भी सकते हो टू क्यू चार्ज पहले से ही था, इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा चार्ज आया थ्री क्यू बाई फोर वो तो वायर से ही आया होगा ना, तो charge flowing through the wire और the switch is three Q by four, ये मेरा आंसर है। अब जो ये मैंने क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है ना, ये मेडिकल एग्जाम्स के लिए इस टाइप का क्वेश्चन नहीं आता क्योंकि इसमें थोड़ा लंबा कैलकुलेशन होता है। ये क्वेश्चन जो आईआईटी एंट्रेंस है उसमें इस टाइप का क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलो अच्छी बात है।